हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल सी एंसी गुरू महेंदर वर्मा और मैं महेंदर वर्मा हमेशा की तरह आज फिर आपके लिए एक भहुती भैतरिन वीडियो लेके आया हूँ तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेला ऐकन को प्रेस कर लीजिए और दोस्तो मेरे सोशल मीडिया नेटवर्क को भी जोईन कर लीजिए को CNC machine की thread की programming करते समय और thread को समझने में आपको कोई भी किसी भी प्रकार की कोई problem ना हो तो दोस्तो ये वीडियो आज का बहुत ही important है तो इस वीडियो को last तक देखना है तो चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं तो दोस्तो आज का जो topic है वो बहुत ही important है तो हम लोग जो है वो बात करने वाले है thread के बारे में तो वीडियो को बिल्कुल जो है वो आपने last तक देखना है तो दोस्तो सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे आज का हमारा content क्या है तो दोस्तो आज का हमारा जो content है सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे what is thread thread क्या होती है उसके बारे में जानेंगे तो दोस्तों इस परकार से जो है हमारी चूडी होती है तो आप यहां पर देख रहे हो कि किस परकार से हमारी जो चूडी होती है उसके बाद में तो दोस्तो थ्रेड भी बहुत सारे प्रकार के होती हैं तो उनके बारे में भी हम लोग बारी-बारी से जो है वो जानकरी प्राप्त करेंगे तो उसके बाद में दोस्तो आगे बढ़ते हैं तो हम लोग जान लेते हैं कि दोस्तो चूडियां क्या होती है तो दोस्तो किसी cylinder की अंद्रूनी या बारी surface पर uniform 7 या फिर helix angle में बने हुए ridge को screw thread कहते हैं तो दोस्तो जिस परकार से आप यहां पर देख रहे हो कि किस परकार से जो है वो helical angle बनाती जो जिर्रियां होती है उनको हम लोग जो है वो क्या कहते हैं thread कहते हैं जो thread होती है वो आपकी outer diameter पर भी cut सकती है और आपकी internal diameter पर thread आपकी cut सकती है तो आप यहाँ पर देख रहे हो external diameter पर यहाँ पर चूड़ी कटी हुई है और यहाँ पर अंदरूनी चूड़ीया यहाँ पर internal thread कटी हुई है और यहाँ पर आप देख रहे हो कि आउटर डायमेटर पर टेपर में भी चूड़ी कटी हुई है और इंटरनल डायमेटर में भी टेपर में चूड़ी कटी हुई है उसके बाद में दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे हम लोग बात करते हैं यूज ओफ थ्रेड क thread का उपयोग है वो कहां का पर होता है तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि आधनिक उपयोग में यूग में screw thread जो है वो बहुती उपयोगी सीध हुई है इसकी साथा से कई परकार से कार्य किये जा सकते हैं जैसे दो या दो से अधिक पार्ट्स को आपस में जोड़ना, गती को प्रिवर्तित करना, अधिक शुब्दिता में माप लेना और भार उठाना इत्यादी जो कार्या है हम लोग थ्रेड से जो है वो हम लोग कर सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि स्क्रू थ्रेड के अंदर सबसे पहले उप्योग जो है वो कहां पर होता है तो दोस्तो फास्टनर के अंदर जो है वो सबसे ज़्यादा यूज होता है जिससे आपके जो नट बोल्ट होते हैं उनमें जो है वो सबसे ज़्य जादा screw thread का उपयोग किया जाता है thread की साहिता से दो या दो से अधिक parts को असानी से आपस में जोड़ा जा सकता है जैसे nut bolt और screw उतियादी जो है वो हम लोग 2 parts को इनकी साहिता से जो है जोड सकते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हो कि बहुत सारे ऐसे nut bolts होते हैं जिनकी साहिता से हम लोग 2 parts को अपस में जो है जोड देते हैं तो दोस्तो weavy जो load होता है उसको उठाने के लिए भी हम लोग thread का use करते हैं, वो thread भार उठाने के लिए कहां पर use होती है, तो screw thread की साहता से भार को भी आसानी से उठाया जा सकता है जैसे screw jack, आप लोगों ने देखा होगा कि गाड़ के अंदर हम लोग उपयों हम लोग गाड तो इस परकार से आप लोगों ने देखा होगा कि जो आपके जो जैक होते हैं, स्क्रू जैक होते हैं, तो जो स्क्रू जैक के यहाँ पर एक रोड लगा करके इसको घुमाया जाता है, तो जिससे यह जो चूडिया होती है, यह उपर की और जिससे निकलना शुरू कर देती है तो जिससे क्या है कि आपका जो weight होता है वो उपर की और जो है वो उठ जाता है उसके बाद में दोस्तो thread का जो अगला उपयोग होता है वो कहाँ पर होता है गती परिवर्तन के लिए तो दोस्तो गती परिवर्तन के लिए ये कहाँ पर use होता है इसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ screw thread की साइता से गती को परिवर्तित किया जा सकता है जैसे lat machine का lead screw दाएं और बाएं वील इत्यादी तो दोस्तो lat screw जो होता है lat machine का वो गती को परिवर्तित करता है और lead screw के द्वारा हम लोग automatic feed दे सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हो आपका backward and forward जो है वो इससे हम लोग use कर सकते हैं तो इस परकार से आपका lead screw होता है जिसके द्वारा हम लोग गती को परिवर्तित कर सकते हैं उसके बाद में दोस्तो हम लोग आगे बात करते हैं अगला जो उपयोग होता है screw thread का वो कहां पर होता है दोस्तो तो परिशुद माप लेतने के लिए to take accurate measurement तो accurate measurement प्राप्त करने के लिए भी हम लोग screw thread का use करते हैं तो हम लोग बात करते हैं कि screw thread का उपयोग जो होता है वो accurate map लेने के लिए कहां किया जाता है screw thread की साहता थे शुदता में map भी असानी से ली जा सकते है जैसे micrometer तो दोस्तो micrometer के अंदर जो है वो दोस्तो एक thread कटा होता है जिसकी साहता से जो है वो क्या होता है यह आपका जो यह spindle होता है यह आगे की और बढ़ता है तो यह पीछे का ratchet part होता है तो इसके अंदर आप देख रहे हो इस स्क्रीन में नीचे वाली फोटो में तो यहाँ पर आपको देख रहे होंगे यहाँ पर जो है वो यह अंदर जो है वो screw thread कटे होते है तो दोस्तो screw के कारण ही जो है वो thread के कारण ही जो है कर में जो है वो आगे के और बढ़ता रहेगा तो प्रिशिद्म वाप रप्त करने के लिए भी जो है वो screw thread का जो प्योग है वो किया जाता है उसके बारे में दोस्तों हम लोग बात करेंगे main parts of screw thread तो दोस्तों screw thread के भी बहुत सारे parts होते हैं उनके बारे में हम लोग जानेंगे कि कौन-कौन से जो parts होते हैं तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग क्रिस्ट के बारे में पढ़ेंगे कि क्रिस्ट क्या होता है उसके बाद में दोस्तों हम लोग lead angle कहते हैं वो क्या होता है lead क्या चीज़ होती है और helix angle क्या होता है उसके बाद में number of thread मतलब चूडियों की संख्या क्या होती है इसके बारे में जो है वो दोस्तों आप लोगों को जानना बहुत ही जरूरी है तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग एक photo में देख रहे हैं कि किस परकार से जो है वो बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताया गया है यहाँ पर जो है वो आपको pitch के बारे में बताया गया है कि pitch क्या होता है उसके बाद में thread angle क्या है और उसके बाद में depth of thread क्या होती है उसके बाद में minor diameter, major diameter, pitch diameter, root, crest, helix angle इनके बारे में जो है वो आप लोगों को जानकारी मिलेगी तो आगे हम लोग दोस्तों विश्तार से पढ़ लेते हैं कि ये सारे जो भाग होते हैं वो क्या होते हैं तो अगली slide में दोस्तों मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग क्रिस्ट के बारे में पढ़ेंगे कि चूडियों का क्रिस्ट क्या होता है कि चूडियों का सबसे उपरी सिरा क्रिस्ट कहलाता है तो दोस्तो यहां से मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जिसे यह जो ऊपर का जो सिरा होता है यहां पर जो आपकी थ्रेड के जो ऊपर का सिरा होता है जिसे यहां पर यह जो को क्रिष्ट का बताया गया कि क्रिष्ट जो होता है वो चूडियों का जो से बेस होता है नीचे वाला पॉइंट जो होता है जिसे चूडियों गहराईं को सबसे नीचे वाला जो पार्ट होता है वो क्या कहलाता है आपका वो रूट कहलाता है दोस्तो उसके बाद में बात करेंगे फ्लैंक चूडियों के साइडों की सता फ्लैंक कहलाती है जो चूड बिद्धों के मध्य अक्ष के समांतर दूरी को पिच कहते हैं इसका मतलब यह है कि टॉप से टॉप जिसे मतलब एक चूड़ी से लेकर के दूसरी चूड़ी के टॉप से टॉप का जो बीच का जो गैप होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तो pitch कहते हैं इसको हम लोग क्या कहेंगे pitch कहेंगे उसके बाद में दोस्तो हम लोग आगे बात करते हैं आगे हम लोग बात करेंगे दोस्तो pitch line क्या होती है तो चूडियों की घहराई के बीच से निकली रेखा को pitch line कहते हैं दोस्तो चूडियों के जो व्यास होता है उसको जो है वो हम लोग क्या कहेंगे उसको डायमेटर कहेंगे पिछ डायमेटर कहेंगे मेजर डायमेटर क्या होता है दोस्तों अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि मेजर डायमेटर जो है वो क्या होता है कि चूडियों का जो बाहर से बाहर का जो डा चूडियों के जहांतक कि गहराई ओती है। वहां थक का जो डायमेटर मापा जाता है उसको हम लोग जो है वो माइनर डायमेटर जो है वो कहते हैं उसके बाद में दोस्तो चूडियों की गहराई मतलब deep of thread मतलब जो आपकी चूडी होती है कितनी गहरी है किसी thread के crest और root के बीच की गहराई को हम लोग depth of thread कहते हैं दोस्तों ठीक है आगे हम लोग बात करेंगे चूडी का angle तो जिसको हम लोग thread angle भी कहते हैं तो जो चूडी आपकी बनी होती है तो उसके बीच का जो flank के बीच के बीच के अंदर जो cone बना होता है वो कितने degree का cone बना हुआ जैसे आपका metric thread का जैसे 60 degree का बना होता है BSW thread का जो है वो आपका 55 degree का बना होता है तो उस प्रकार से जो चूडीयों का angle होता है न उसको हम लोग जो है वो क्या कहेंगे उसको angle of thread कहते हैं उसके बाद में दोस्तों बात करेंगे flank cone तो चूडीयों के cone का आधा जो होता है वो क्या कहलाता है वो flank कहलाता है lead किसी screw पर चलता हुआ nut एक चकर में तो दोस्तों ये चीज बहुत ही समझने वाली बात है कि किसी screw पर चलता हुआ nut एक चकर में जितनी दूरी तया करता है वह उसकी lead कहलाती है single start thread में 5 lead समान होती है multi start thread में 5 lead तथा number of start के गुणनफन के बराबर होती है तो दोस्तों आपकी जो single start thread होती है इसमें एक चूड़ी जैसे आपका एक nut एक चकर पूरा करेगा तो जो है वो आपका उसका जो है उसको lead कहते हैं एक चकर पूरा करेगा तो आपका single start में thread और pitch बराबर होती है वो आपकी pitch और lead बराबर होगी और multi start में क्या होता है जितना start होता है pitch और lead के बराबर उसको गुणा कर दिया जाता है तो दोस्तों आगी की slide में आप लोग समझ जाएंगे कि किस परकार से जो है वो आपका single start thread और multi start thread जो है वो use की जाती है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हो और एक दूसरी slide में आप लोगों को जो है वो बड़े ध्यान से आपको समझ में आएगा दूसरी picture में पहली picture के उपर ध्यान देते हैं single thread दोस्तों single thread में क्या होता है जब आपका यह जो nut है bolt के उपर एक चकर पूरा करेगा तो आपकी जितनी pitch होगी उतना ही आगे बढ़ेगा यह तो है आपका single start में ठीक है तो pitch और lead जो है वो दोनों बराबर होगी उसके बाद में दोस्तों double start में क्या होता है जिसके अंदर क्या होता है कि जो आपका nut है जब एक चकर पूरा करेगा तो जितनी उसकी जो lead होती है और आपकी जो pitch होती है उसको जो है वो number of start के साथ में गुणा कर दिया जाएगा तो उसको हम लोग double start में कितना आगे बढ़ेगा वो आपको मालूम चल जाएगा ऐसे multi start में जैसे 4 start जो आपकी thread होगी वो एक चकर में जो है वो आपकी 4 की lead हो complete कर जाएगी मतलब 4 जो है वो इसकी पूरी complete हो जाएगी तो वो आपकी 4 start thread होती है तो यहां पर भी आप देख सकते हो कि यहां पर 3 की निशान के बराबर आपको बताएगा जैसे आपका एक चकर जैसे घुमेगा तो एक चकर में एक ही point जो है आगे बढ़ेगा double start में यह double तक आगे बढ़ेगा और multi start में जो है वो आपका जो lead के उपर जो nut आपका चड़ाते हैं तो वो बहुत ही first जो है वो आगे की ओर जो है वो बढ़ जाता है ठीक है तो दोस्तो उसके बाद में हम लोग आगे बात करेंगे हैलिक्स एंगल हैलिक्स द्वारा पिछ व्यास पर लंब के साथ बनाया गया कौन जो है वो क्या होता है हैलिक्स एंगल होता है ठीक है तो चूडियों की संख्या तो दोस्तो एक इंच के अंदर जो कुल चूडियां जो बनती है उसको हम लोग number of thread भी कहते हैं और उसको जो है वो चूडियों की संख्या भी कहते हैं कि एक इंच के अंदर जितनी चूडियां बनी होती है उसको जो है वो हम लोग है थ्रेड का जो है वो चूडियां कहते हैं ठीक है कितनी जैसे मालो यह एक इंच के अंदर कितनी चूड़ियां बनी है तो आठ चूड़ियां बनी है तो जैसे मतलब यह हो गया आपका आठ टीपी आई मतलब आठ चूड़ियां जो है वो एक थ्रेड पर इंच के अंदर जो है वो बनना चाहिए उसको कहते है नमबर ओफ थ्रेड इन वन इंच ठीक है तो दोस्तो आपको ये वीडियो हमारा कैसा लगा आप मुझे जो है वो कमेंट करके जुरूर बताएं और दोस्तो इस वीडियो का जो है वो पार्ट सेकंड भी आएगा तो दोस्तो इस वीडियो को जो हो अधिक से अधिक शेर कर दी के लिए लबशकार